हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Saini ji study point में। हम आपके लिए लेके आ गए इकोनॉमिक्स की बहुत ही बेहतरीन क्लास जो UP triple C PET और पुलिस के लिए बहुत ही लाभदायक होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। यहाँ से आपको कम से कम एक आध क्वेश्चन तो मिलने की बहुत ही चांसेस हैं। तो ये वे टॉप टेन क्वेश्चन है जिसमें आपको पैट में मिल सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन की तरफ चलते हैं। पेप्सिको के पेटेंट का उल्लंघन करने वाले किसानों द्वारा आलू की किस किस्म की खेती की जाती है? तो ये की जाती है एफ सी फाइव की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मिट्टी के लिए आदर्श एन पी के अनुपात क्या है? तो ये है फोर अनुपात टू अनुपात वन, ऑप्शन नंबर डी। ये एन पी के का एक लोगो देख रहे होंगे आप यहाँ पर, ये है एन पी के। चलिए next question, question number third है, तिलहन उत्पाद में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो ये कौन सा स्थान है? चौथा स्थान है भारत का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बहुत प्रसिद्ध क्वेश्चन है, बॉयलर मुर्गी पालन की जननी के रूप में किसे जाना जाता है? तो किसे जाना जाता है? बॉयलर स्टील को। ये आपको देख रहे होगे, ये बॉयलर मुर्गी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में वृक्षों से आच्छादित भूमि का प्रतिशत कितना है? तो ये कितना है, ये कितना है दोस्तों? 2.89%, यानी कि बी ऑप्शन इसका राइट होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कुल कितनी भूमि पर खेती की जाती है? तो भारत में कुल कितनी भूमि पर खेती की जाती है? 169.6 मिलियन हेक्टेयर पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीडीपी में एमएसएमई का योगदान है कितना है? यह है आपका 9% जीडीपी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता के समय भारत का सीमेंट उत्पादन कितना था? तो स्वतंत्रता के समय सीमेंट का जो उत्पादन था वो था हमारा 2.7 million ton. Next question, national organic chemicals industries limited N O I C L की स्थापना कब की गई थी? इस साइड में लोगो देख रहे होंगे ना आप, तो नाइन का ए 1951 में इसकी स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10, शिपिंग द्वारा नियंत्रित भारत के व्यापार की मात्रा में हिस्सेदारी क्या है? तो क्या है हिस्सेदारी, क्या है हमारी? 95%। तो क्वेश्चन यही समाप्त होते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।